आज मैं बना रही हूँ tawa pulao, जो बनाएंगे कुकर में वन पॉट मील जैसा, और इसके साथ बहुत ही मज़ेदार सा तड़का दही। चलिए सबसे पहले वेजिटेबल पुलाव बनाते हैं। दो चम्मच तेल और एक चम्मच घी में मैं कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ, जैसे जीरा, काली मिर्च, थोड़ी सी लौंग और बड़ी इलायची। इसको हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन। इसकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो, बट मोस्टली मैं जो पेस्ट बना के रखती हूँ ना, उसमें दुगनी लहसुन होती है और उससे आधा अदरक होता है। उसी तरह से हमें क्रश करके लेना हुआ है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लंबा लंबा कट किया हुआ प्याज, और ये थोड़ा मोटा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। उसके बाद कैप्सिकम डाल रही हूँ और लंबे कट किए हुए आलू। आप ये बात ज़रूर याद रखिए, कोई भी आप वेजिटेबल पुलाव या tawa pulao या बिरयानी भी बनाते हैं तो वेजिटेबल्स की साइज़ एक जैसी ही रहे। उसके बाद मैं कुछ कट किए हुए फ्लावर फ्लावर के florets डाल रही हूँ। तो क्या होता है ना, वेजिटेबल की एक जैसी साइज़ रहेगी ना, मतलब लंबे तो लंबे कट कीजिएगा, क्यूब्स तो क्यूब कट कीजिएगा, तो वो दिखने में बहुत अच्छे दिखते हैं। उसके बाद मैं टमाटर और हरे मटर इसमें डाल रही हूँ और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे एक बार हम तेल में। ये देखिए इस तरह से हल्का सा गोल्डन परत आ जाए वेजिटेबल्स के ऊपर तो हम समझ जाएंगे कि ये सौटे हो गए हैं। उसके बाद नॉर्मल मसाले हम डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने ली हुई है। उसके बाद जीरा पाउडर और धनिया का पाउडर एक एक चम्मच हम डालेंगे। उसके बाद की इंग्रेडिएंट, जो tawa pulao का मेन इंग्रेडिएंट होता है, Pav Bhaji Masala, वो मैंने इसमें डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ये स्पाइसी नहीं होता है, अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो Pav Bhaji Masala और लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा ज़्यादा आप डाल सकते हैं इसमें। इसके बाद मैंने एक से डेढ़ कप चावल भिगो के रखे हुए थे, उन चावल को हम इसमें डाल देंगे। ज़्यादा दस मिनट आप भिगो के रखोगे तो भी वो अच्छे खिले खिले बनते हैं। आपके पास अगर बासमती चावल है तो वो यूज़ करें, नॉर्मल चावल है तो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और जितने चावल है उतना ही पानी ऊपर तक आ जाए, उतना पानी हमें इसमें डालना है। हो सके तो गर्म पानी इसमें डालिएगा तो चावल बहुत जल्दी पक जाते हैं। स्वाद के अनुसार नमक और इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए पानी की क्वांटिटी लगभग जितने वेजिटेबल्स और राइस है उतनी ही मैंने रखी हुई है, तो वो एकदम ड्राई नहीं बनते हैं, अच्छे खिले खिले बनते हैं। कुकर का ढक्कन बंद करके मैक्सिमम दो से तीन सीटियों तक हमें इसे पका लेना है। जब तक चावल बन रहे हैं मैं बना रही हूँ तड़का वाला दही। तो इसके लिए तीन से चार चम्मच मैंने नॉर्मल जो घर में दही अवेलेबल होता है, ज़्यादा खट्टा नहीं, वो लेना है। उसको मैं अच्छे से फेंट रही हूँ, हल्का पानी डाल के मैंने इसको स्मूथ कर लिया है। ये देखिए इस तरह से कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, फ्लोइंग कंसिस्टेंसी चाहिए। उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा पाउडर, हल्की सी लाल मिर्च, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसाले आपको नहीं डालने हैं तो डायरेक्ट तड़का भी आप दे सकते हैं। फिर मैंने हल्का सा chat masala इसमें डाला हुआ है। जो कि हमने chat masala डाला है तो नमक बहुत ही स्वाद के अनुसार थोड़ा सा मैं डालूँगी, या तो आप बिल्कुल भी ना डालें तो भी चलता है। तड़के में मैंने घी लिया है, घी में राई और जीरा, बस इतना सा ही तड़का हमें लगाना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मुझे पर्सनली कड़ी पत्ता ये तड़के में पसंद नहीं है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। बस हो गया हमारा तड़का दही रेडी। इसे अच्छे से मिक्स कर ले, ऊपर से कट किया हुआ धनिया डालें। मीनवाइल अपना राइस भी अच्छे से पक गया है। ये देखिए कितना खिला खिला बना है और बिल्कुल भी ड्राई नहीं लग रहा है, हल्का मॉइस्चर भी अभी भी इसमें बना हुआ है। तो ये देखिए मैं इस तरह से इसे सर्व कर रही हूँ। एक सर्विंग डिश या बाउल जैसे में मैंने राइस पहले रखा हुआ है, उसके ऊपर बारीक कट किया हुआ धनिया और उसके साइड से मैं डाल रही हूँ तड़का वाला दही। देखिए इस तरह से ये tawa pulao विथ curd ऐसे दिख रहा है। आप चाहिए तो curd अलग से भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है और बहुत ही झटपट बनता है।